कई वादे किए हैं लेकिन पूरा अभी तक वादा जो किया है उस चुनावी राजनीति के तहत तो नहीं किया गया है।
बीजेपी की सरकार जब जब आई है तब तब रेल निजीकरण की।
करना पड़ा है जैसे तैंतीस हज़ार वैकेंसी है उसको तीन साल में पाँच साल के योजना होता है उसका कार्यकाल उसको एक एक साल पर ही दे।
और सामाजिक तत्व इसको हिंसक के रूप में बदलने की कोशिश की तो वहाँ से छात्र हम लोग सब।
सबके लिए प्रोटेस्ट करना पड़ता है। तो युवा अब जब जग चुके हैं, इसके लिए अब सरकार को।
नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं रविकांत अभी हूं पटेल हॉस्टल में, यानी कि पटेल छात्रावास में हूं। यहां पर पहले भी आया हूं, अभी भी आया हूं। अभ्यर्थियों का मुद्दा है RRB NTPC को लेकर। तमाम खबरें चल चुकी है, तमाम बातें हो चुकी है और भी रोजगार और बेरोजगारी पर और बहाली में क्या कुछ देरी हो रही है, ये तमाम बातें छात्रों से अभी हम अभ्यर्थियों से जो तैयारी करते हैं उनसे जानेंगे। क्या नाम हुआ भाई साहब?
जीतू सम्राट मेरा नाम है।
क्या कुछ कहिएगा, बहाली में देरी हो रही है और RRB NTPC पे पहले हम बात करेंगे, इसको लेकर सरकार बातें और मांगे मान ली है, कैसे देखते हैं इसको?
सरकार द्वारा जो नोटिस जारी किया गया और आरआरबी के जो मतलब आयोग थे और रेल मंत्रालय भी अपना वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए बोले थे कि छात्रों की बात को मानी जाएगी, लेकिन यहाँ पर छात्रों के बीच अभी भी दुविधा है कि बहुत पहले भी सरकार की जो नीति रही है, वादा तो कर दिया गया है, बहुत पहले भी कई वादे किए हैं लेकिन पूरा अभी तक नहीं हुआ है। तो लोगों के बीच अभी भी ये है डर पैदा हो हो रखा है कि कहीं ये वादा जो किया है उस चुनावी राजनीति के तहत तो नहीं किया गया है, क्योंकि अभी पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं और इनका जो डेट जो इस मतलब अगला जो अनाउंस करेंगे सरकार, इसका जो डेट लिया गया है उसी के तहत लिया गया है। चार मार्च तक वो अपना ये टाइम लिए हैं। ये चीज़ अगर होती, अगर मतलब सर छात्रों के अगर पक्ष में फैसला देना होता है इनको, तो ये कुछ ही समय में, क्योंकि मुद्दा तो पहले से हाईलाइटेड हो चुका है, आंदोलन हो रही तो मुद्दा बहुत पहले से हाईलाइटेड हो चुका है, बस इसका समाधान की ज़रूरत थी। तो ये कुछ दिन में भी इसका टेक्निकल टीम को बैठाकर इसका निर्णय लिया जा सकता था, लेकिन चार मार्च तक इसको बढ़ाने का कहीं राजनीतिक साजिश के तहत तो नहीं किया जा रहा है। ये अभी भी छात्रों के बीच डर बना हुआ है, लेकिन फिर भी एक मौका सरकार को भी दिया जाएगा और वेट करेंगे हम लोग कि चार मार्च को क्या फैसला।
आप आप लोगों के हॉस्टल हॉस्टल पे कुछ केस उस हुआ है या कुछ दिया गया है नाम?
उस दिन जो यहाँ पर 25 जनवरी को जो आंदोलन हुआ था और उसमें पत्थरबाजी भी हुई थी, यानी प्रशासन की तरफ से भी हुआ था और छात्र के तरफ से भी हुआ था। उसमें कुछ टीचर का भी नाम है और छात्रावास का भी नाम दिया गया, क्योंकि छात्रावास के परिसर के आसपास ही इस एरिया में ये इस तरह का घटना घटा था। तो लाजमी है कि यहाँ छात्रावास का नाम भी इंक्लूड किया गया इसमें, और प्रशासन भी उस रात को यहाँ पर आई और जांच पड़ताल किया था। तो हम लोग ने भी अपना पक्ष रखा था कि अहिंसा के तौर पर जब तक आंदोलन रहा तब तक यहाँ के छात्र वहाँ पर थे, लेकिन जब वो सामाजिक तत्व इसको हिंसक के रूप में बदलने की कोशिश की तो वहाँ से छात्र हम लोग सब वापस चले आए। उन्होंने भी इस पक्ष को सुना और फिर भी अगले दिन जब नोटिस आया तो उस पर छात्रावास का भी और कई अज्ञात लड़कों का भी नाम दिया गया।
और आप क्या कुछ कहिएगा?
बीजेपी की सरकार जब जब आई है तब तब रेल निजीकरण की ओर गई है। इससे पहले भी 2014 से पहले भी वाजपेयी की सरकार जब आई थी तो उस समय भी रेलवे निजीकरण की ओर जा रहे थे, जिसमें कि पेंशन बंद किया गया था। लेकिन और भी कुछ वो बंद कर रहे थे, रेल सुविधा बंद कर रहे थे, जिसमें कि वाजपेयी जी का सरकार गिर गया था। लेकिन फिर उसी काम को दोहरा रहे हैं ये मोदी जी। 2014 में इनकी सरकार आई और के उसके बाद ये <clears throat> वैकेंसियाँ लाई वैकेंसियाँ लाई तो सीटें तो उसमें कुछ ज़्यादा ही खाली हैं, लेकिन उसको मतलब भरने का काम ये नहीं कर रहे हैं। और ये ग्रुप डी का ये जो दो चरणों में एग्ज़ाम ये घोषणा किए थे, तो वो ये मंसूबे के साथ किए थे कि अगर दो चरणों में चुन ये एग्ज़ाम लेंगे तो तैयारी तो स्टूडेंट पहले चरण का किए हुए हैं, दो चरण का किए हुए नहीं है, तो उस लाजमी है कि वो अपना चुनाव मतलब एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे सही से, तो सीट रिक्त हो जाएंगी और जिससे सीट रिक्त हो जाएंगी उसमें प्राइवेटेशन की ओर कर दिया जाएगा। उसमें जैसे कि अभी ग्रुप डी में हेल्पर में जो पोस्ट होती थी तो उसको भी प्राइवेटेशन कर करके सफाई विभाग में जो बहालियाँ आती थी रेलवे की ओर से, तो स्टूडेंट लोग ही उसमें भरते थे और वो उसमें जाते थे, लेकिन उसको प्राइवेट कर करके फिर अब हटा दिया गया है।
मतलब कहना है ये सरकार साजिश कर रही है।
हाँ, साजिश कर रही है वो, मतलब पूरी तरह से ये रेल को बेचना चाह रही है। रेल बेची, भेल बेची, बीएसएनएल बेची और भी एलआईसियाँ बेची, सभी एयरपोर्ट बेचे, बहुत तरह की ऐसी कंपनियां हैं जो कि बेचने के कगार पे है। और ये कई छात्र समझ नहीं पा रहे हैं, कई छात्र अपने मोदी जी का ये नारा लगाए हुए हैं। अरे भाई, जब तैयारी करोगे नौकरी होगा ही नहीं, खाने के लिए पैसे नहीं पूरेंगे, तो फिर मोदी या जी रह करके ही क्या करेंगे देश में।
आप भी कुछ बोलिएगा।
हम कह रहे हैं कि जब तक जब जब केंद्र में बीजेपी की सरकार आई है उस समय भी छात्रों का जुर्म सहना पड़ा है। जैसे तैंतीस हज़ार वैकेंसी है, उसको तीन साल में पाँच साल के जो योजना होता है उसका कार्यकाल, उसको एक एक साल पर ही दे। सब जैसे बहुत सारे लड़का का उम्र पार हो रहा है, उसी के कारण पाँच वर्षीय योजना इनका रहता है। पाँच साल में आते हैं तो वैकेंसी देते हैं, पाँच साल के सत्ता होता है तो ये अपना वैकेंसी पूरा करके फिर वही जो चुनाव का मैटर आता है तो उसमें वैकेंसी देते हैं। ये यही इनका कार्यकाल रहता है हमेशा।
ये सरकार की चालाकियाँ ये छात्र समझ रहे हैं जो अभ्यर्थी तैयारी करते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि सरकार सुनेंगे तो कुछ बताएंगे। आप भी बोलिएगा भाई साहब, चले गए हैं।
क्या चीज़ बोल रही है क्वेश्चन?
अभ्यर्थी को मुद्दे को लेकर अभी तो हम RRB NTPC को लेकर आए थे इस पर।
देखिए, युवा अब जग चुके हैं, सरकार को इस पे ध्यान देना होगा। सभी युवा एकत्रित हो चुके हैं, अब युवा को लुभाने वाली कोई बात नहीं रही। सरकार से हम कह देना चाहते हैं कि अगर युवा के प्रति कोई भी अगर बात, एग्ज़ाम फॉर्म भरवाते हैं, फिर एक साल बाद फॉर्म का एग्ज़ाम का डेट आता है, फिर एग्ज़ाम होता है, फिर एक साल बाद रिजल्ट का, सबके लिए प्रोटेस्ट करना पड़ता है। तो युवा अब जब जग चुके हैं, इसके लिए अब सरकार को ध्यान देना होगा, नहीं तो किसी भी हाल में ऐसे चलने वाली नहीं है।
मतलब आप एकदम क्या कहें, ये RRB NTPC नहीं और भी तमाम चीज़ें,
हाँ, हर चीज़ में, हर क्षेत्र में।
हर चीज़ में।
हाँ।
चलिए और भी हम बातें करेंगे। ये पटेल हॉस्टल है, सरदार पटेल हॉस्टल, काफ़ी पुराना है। यहाँ से लालू और नीतीश जी का भी इतिहास जुड़ा हुआ है। और भी तमाम बातें हम करते रहेंगे। कैमरे के पीछे पिंटू जी हैं, उनको धन्यवाद कहूँगा। इसके बाद हम बात करेंगे बीएसएससी को लेकर और सरस्वती पूजा को लेकर भी कुछ बात है ना जी, तो वो तमाम बातें इसके अगले भाग में हम सुनेंगे। अभी के लिए इतना ही कहेंगे, धन्यवाद।